आपको देख रहा है कि हमारा एकनॉमिक्स का चाप्टर नंबर वन है यह आपका पार्ट टू है तो आपको टाइटल में नीचे दिख गया होगा आपको प्रोडक्शन खतम हो गया था और इन्पोर्टन बात यार फर्स्ट वीवर उस प्लीज लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बहुत सारे शैर कर लेना और जो लोग रेगुलर वीवर से उनके लिए यही है बस सब्सक्राइब नहीं करना है से फैक्टर्स होते हैं जिससे प्रोडक्शन अच्छी हो जाती है प्रोडक्शन होती ही है पहले थोड़ी बहुत प्रोडक्शन होगी फिर बाद में अच्छी होगी खराब होगी है ना क्या होता है अपनको प्रोडक्शन ही करवानी है या करनी है ठीक है तो अब फरस्ट गाउं नहीं है तो यह के अंडर पर देख लेदे कुछ पॉइंट जीए देशे लेंड इस फिक्सट अब जैसे गाउं है तो अग्रिकल्चर वहां का में उक्पेशन होगा पैसे कमाने का जरीया ठीक है तो मैंने आपको इसका जो टाइटल है इस टॉपिक का मीज इस छोटे से पहरा गया तो मैं बता दिया थोड़ा से रीड कर लेते हैं सब्सक्राइब करते हैं और जो 25 रेस्ट ऑफ 25 परसेंट हैं यहां के लोग यह तो वो कुछ और प्रसेंट पर्सेंट प्रसेंट प्रसेंट यहां पर वर्किंग से फार्मर किसानी करते हैं और जो 25 रेस्ट ऑफ 25 परसेंट हैं यहां के लोग यह तो वो कुछ और काम करते होंगे दूद बेजते होंगे या कुछ भी करते होंगे गाव का गॉर्डिंग आप थोड़ा अब इसी खेट पर खाती है जब फार्मिंग होगी अच्छी अग्रिकल्चर होगा अच्छा घास भूस होगा तभी तो आपकी चो कैटल से वह अच्छा फीडिंग दे पाएंगे हैं तो अब इसका नेक्स्ट पैरा पढ़ते हैं बट रमेंबर डाट दियर इस बेसे कॉंस इन लेंड एरिया अंडर कल्टिवेशन है बाइड दैन सम आप वेस्ट लैंस इन दवलेज हैस बीन कनवर्टेट तो कल्टिवेटेटल सौरी कल्टिवेलिव लैंड दर एक्सिस्ट नो फॉर्थर स्कोप्ट इंकूस इंक्रीज फार्म प्रोड़क्शन वाइब ब्रिंग न्यू लेंड अंडर कल्टिवेशन यहां पर सीधा साथा यह मतलब है कि अगर आप मतलब जैसे मेंडलीटी बना लेते हैं हमारे गाह में खेती होती है तो आप खेती के ही साइट जाओगे कोई और अधा फील्ट पर वर्क नहीं कर सकते हो उसका यही मतलब है कि सिंस यहां के टाइम पर उस चीज को एकदम कल्टिवेटे लेंड मिना दिया मतलब वहां पर भी उस लेंड का भी यूज करवा दिया गया है तो इसका नेक्स पॉइंट है वह देख लेते हैं सो यहां पर दिया गया है इस दियर अव वे बन कैन ग्रो मोर फ्रॉम दा सेम लेंड मतलब यहां पर सीधा साथ यह मतलब है कि हमारा जो एक ग्राउंड है खेत है वहां पर सिब एक ही सीड उख सकती है शायद आपको पता होगा नहीं क्योंकि जो हमारी स्वाइल होती है वह काफी अलग-अलग नीट्रेंट करीड करती है तो वह अलग-अलग क्रॉप्स के लिए होत है और थोड़ा सा यह जो मैंने अब भी आपको अंडलाइन करके बता है तो दूरिंग रेनी सीजन खरीव क्रॉप्स बोलते हैं जो की रेनी सीजन के टाइम पर वो करते हैं ग्रो करते हैं फार्मर्स जो हैं जौर और बाजरा ठीक है यह ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कैटल है तो आपको सीधा साथ है सिसमें यहीं समझना है कि एक खेत में काफी चीजे ग्रो कर सकते हैं ठीक है यहां पर इसके आंगे थोड़ा सा एक इंपोर्टेंट पैरा मिला है जो की मतलब उसके बाद हमें आंगे बढ़ना है कि हमारा जो फील है ग्राउंड है वहापे एक द लिए काफी अच्छा है मतलब जो मैं इंट्रेड्यूज हुआ है तो देखो इंट्रेड्यूज के आप यह पर लेना इसमें ऐसा कुछ नहीं दिया गया है वही उसके बारे में दिया गया है ठीक है आपने देखा कि एच वाई वी जो ने ग्रीन आवेशन में पढ़ा है त तो जब वह हाई लेविल का दिया गया है वराइटी दी गई है लिंक के लिए खेती के लिए तो उसमें देखो पैसे जाले आई यह से कीट के टाडू होते हैं वह मर जाए जिसके लिए आपके क्रॉप सेफ रहें ठीक है तो ऐसे से हाय चीजे उसमें यूज की गई है तो नहां पर आप लोग देख सकते हो वर पॉसबिल फ्रॉम और कॉमिनेशन ऑफ सीड्स हवाई वी सीड्स इरिगेशन केमिकल फर्टिराइजेशन स्वर्टिराजर्स पैस्टिसाइड्स यह सारे चीजें क्रॉप्स को बचाने के लिए होते हैं ठीक है इरिगेशन पानी देन उत्रखंड साइड का तो वहां पर यह मैथट फॉसले यूज की गई थी इंडिया में ठीक है बाकी के यह रेस्टॉप आपको इतना यह पूरा रीड करना है जितना समझाने लाइक था उतना मैंने आपको बता दिया तो यहां पर थार्ड नंबर पर दिया गया है तो यहां पर इसका मीनिंग आ चाता है कीप गोईंग ओवर टाइम और कंटिनूसली गोईंग जिससे हमारा खेत है तो उसमें कोई पेड लगे है मैंगो के या फ्रूट्स के तो वह बड़सों से चल दे आ रहे है यार अपना जो वह मैंगो का पेड़ है वो अपनको मैंगो देते आ रहा है और जिसके अंडर पर है वो सको सेल करते आ रहा है तो यार देख उसका लेंड है keep doing on working ठीक यहीं मतलब है सो गाई देख लेते हैं यांद क्या बोलता है ठीक है इसका यहीं मतलब है प्लेंड से स्टेन का ठीक देख ले देख बर इसको भी Green Revolution is associated with the loss of soil fertility due to increases uses of chemical fertilizer यार देखो जब अच्छ अच्छ chemical used होंगे crops को बचाने के लिए तो यार देखो advantage होता है तो उसका पीछे थोड़ा बहुत disadvantage भी मिलता है ठीक है हमें फोन से पढ़ने में बहुत जादा benefit है हमें तरह तरह की चीज़े मिल जाती है YouTube पे बट जिसको नहीं पढ़ना है तो वह क्या ही कर लेगा उसका phone ऐसे ही है ठीक है तो यहां पर हमें अच्छ चे chemical fertilizer तो में ले क्रॉप को तो बच्छा है पट चुल लॉस होई है अच्छ प्रवाट लेटिटी की वह फॉस्स पॉइंट हो गया continuous use of groundwater from Tue Well irrigation has reduced the water level below the ground अब देखो जी तुमें वाटर तो में ले गया क्रॉप्स के लिए अपने खेत में पाई डाली बट जो वाटर लेवल होता है अपने ग्राउंड पे उसका जो लेवल है वह कम हो गया ठीक है अब यहां पर सेगेंड पॉइंड पॉइंड हो गया थार्ड पॉइंड देख लेते कि environment resources दिया गया जैसे स्वाइल हो गया स्वाइल फर्टिलीटी एंड ग्राउंड वॉटर यह दो चीजें आप 1.2 पॉइंड में दी गई है तो इनका देख लेते कि यह अगर होती है मिलती है हमें अगर हम इनको डेस्ट्राइक कर देंगे तो यार इनको डिफिकल्ट है कि में स्टोर फिर से कर पाएं उनको फिक्स नहीं कर सकते एक बार गई यार एक बार डेस्ट्राइब हुई तो हो गई वो ठीक है सो हमारे थर्ड पॉइंट में इतना ही सो इसमें ऐसा कुछ दिया नहीं किया है अब आप लोग रीड कर लेना हाउ इस लैंड डिस्टिबूटेट विट्वीन पार पालंपूर ठीक है देखो यार फिफ्ट नमबा को पॉइंट देख लेए थे लेवर अप लेबर होता है जो अपने अंडर पर वर्क करवाता है या करता है तो वह कैसे मतलब दूसरों काम दे सकता है ठीक है उसके पास बहुत बड़ा सा खेत है ठीक है एक फार्मर है वह अ प्रोवाइड कर रहा है लेबर को ठीक है ठीक है हमारा सिक्स पॉइंट आता है यह दिया यार कि देखो कोई स्मॉल फार्मर है ठीक है उसको अपना कुछ चलाना है करश्च चलाना है उसके खेत से नहीं हो पाए तो वह कहीं और बड़े किसान से अब मनी लैंडर से वह ले दिखकत आ जाती है वही सब इस पॉइंट में दिया गया है आप लोग चाओ तो रीड कर लेना आपको नेक्स वीडियो में मिलेगा विडियो का फिलम भी हो जाएगी ओके तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में और वीडियो को लाइक करें बिने बिलकुर मचाना और प्लीज गोडियो चलिक तो प्लीज शेयर करते ना थेंक्यू थेंक्स ववाचीं